तीन stocks जिनके चार्ट पैटर्न दिख रहे हैं काफी बढ़िया, और अगर आने वाले दिनों में हमें nifty और ओवरऑल मार्केट अगर स्टेबल होता हुआ दिखता है तो हम उनमें पोजीशन भी बनाने के लिए देख सकते हैं। देखेंगे हम लोग आज के वीडियो में। Welcome to Investographer, मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द इन्वेस्टोग्राफर्स लिख दो। आज के वीडियो का लाइक का टारगेट है 500 लाइक्स, तो अगर अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर जो लाइक का नंबर आपको दिखता है वो भी लिख देना। अब वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से एक बार हम nifty के ऊपर एनालिसिस कर लेते हैं, nifty का चार्ट पैटर्न देख लेते हैं कि nifty में और ओवरऑल मार्केट में हमें क्या देखने को मिल रहा है एंड उसके बाद उन तीन stocks के बारे में भी हम बात कर लेंगे। nifty का अगर हम यहाँ पे चार्ट पैटर्न देखें तो हम लोग देख सकते हैं कि लास्ट टू लास्ट वीक हमें nifty ने थर्सडे को काफी बड़ी रेड कैंडल के साथ ब्रेकडाउन देते हुए दिख रहा था। 15,700 का जो एक मेजर सपोर्ट था जो मार्च में भी बॉटम बना था एंड रिसेंटली भी पिछले एक दो महीने से काफी अच्छा सपोर्ट बना हुआ था, वो अब हमें ब्रेक होता हुआ दिखा nifty के अंदर। बट अगर हम इस वीक की बात करें तो इस वीक हमें काफी बढ़िया बाउंस बैक भी nifty ने दिया है, बट अभी भी रेजिस्टेंस जोन के ऊपर nifty हमें जाता हुआ नहीं दिख रहा है। ऐसे में जो रेजिस्टेंस जोन है वो है 15,700 से लेकर के 15,800 900 का जोन, और अगर nifty हमें इसके ऊपर स्टेबलाइज होता हुआ दिखता है तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है जैसे लास्ट मंथ हमें यहाँ पे एक रैली देखने को मिली थी इस तरह की, वैसी ही एक छोटी सी रैली कुछ इस तरीके से हमें देखने को ऊपर की साइड मिल सकती है। तो ऐसे में अगर nifty हमें ऊपर की साइड जाता हुआ दिखता है या अगर हमें स्टेबल भी होता हुआ दिखता है तो कुछ ऐसे breakout stocks हैं, कुछ ऐसे बढ़िया चार्ट पैटर्न्स हैं जिनके अंदर हम short term trading with proper risk management, stop loss और targets लगा करके लेने के लिए देख सकते हैं। अब जो तीन stocks हैं उनके अंदर सबसे पहला जो स्टॉक है वो ऑटो सेक्टर का स्टॉक है, तो उसके लिए मैं आपके साथ थोड़ा सा nifty ऑटो के बारे में भी बात करना चाहूंगा। nifty ऑटो का अगर हम इस टाइम पे चार्ट पैटर्न देखते हैं तो आप क्लियरली देख सकते हो कंपेयर टू nifty, जहां पे nifty एक lower low lower high formation के अंदर हमें देखने को मिल रहा है। nifty ऑटो की अगर हम पिछले दो चार महीने की बात करें तो nifty ऑटो हमें एक higher high higher low position में जाता हुआ दिख रहा है। तो डेफिनेटली अगर हम स्ट्रक्चर वाइज बात करें तो compare to overall market Nifty auto हमें काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर हम एक लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चर की बात करें, लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न की बात करें तो nifty ऑटो ने अपना प्रीवियस हाई 2017 में बनाया था, जो कि अभी तक इसने प्रॉपर तरीके से ब्रेकआउट नहीं दिया है। अगर हम किसी भी और सेक्टर से कंपेयर करें, चाहे nifty से कंपेयर करें, बैंक nifty से कंपेयर करें या और किसी भी सेक्टर से कंपेयर करें, तो ज़्यादातर सेक्टर्स अपने बड़े ब्रेकआउट्स प्रीवियस हाई जोन्स के दे चुके हैं, बट ऑटो ने अभी तक ऐसा नहीं किया है। तो हो सकता है अब हमें ऑटो में थोड़ी परफॉर्मेंस देखने को मिले। बट ऑब्वियसली एक चीज़ हमें याद रखनी है, क्योंकि ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट हमें वीक देखने को मिल रहा है, तो ऐसे में अगर ब्रॉडर मार्केट में और nifty में हमें सेलिंग आती हुई दिखती है तो हो सकता है nifty ऑटो भी शॉर्ट टर्म में हमें उतना ज़्यादा परफॉर्म ना करता हुआ दिखे। बट जिस तरह के अभी चार्ट पैटर्न ऑटो के अंदर बन रहा है, जिस तरह की बाइंग हमें ऑटो के कुछ stocks में आती हुई दिख रही है, चांसेस हो सकते हैं कि अगर मार्केट स्टेबल रहता है तो शॉर्ट टर्म में हमें ऑटो अच्छा परफॉर्म करता हुआ आने वाले एक डेढ़ दो महीने में दिख सकता है। तो nifty ऑटो में इस टाइम पे जो स्टॉक मुझे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है वो है महिंद्रा एंड महिंद्रा। महिंद्रा एंड महिंद्रा की अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करें तो जैसा कि आपको याद होगा दो वीक पहले भी मैंने एक वीडियो बना करके आपके साथ इसका चार्ट शेयर किया था, जब महिंद्रा एंड महिंद्रा ने इस वाले जोन पे ब्रेकआउट दिया था एंड वहाँ पे काफ़ी क्लियरली मैंने आपके साथ ये भी शेयर किया था कि महिंद्रा एंड महिंद्रा ऐसे में अगर हमें रिट्रेस करता हुआ दिखता है और इस वाले ग्रीन जोन में कहीं पर भी आकर के बाउंस बैक देता है तो वहाँ पे अगर आप रिस्क की ट्रेडर हो या रिस्क लेकर के पोजीशन बनाना चाहते हो तो आप शॉर्ट टर्म trading की पोजीशन वहाँ पे बना सकते हो। एंड वहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि बाउंस बैक देने के बाद दो दिन हमें काफ़ी बढ़िया मूव, ऑलमोस्ट टेन परसेंट का मूव दो दिन में Mahindra and Mahindra already deliver कर चुका है। बट अगर यहाँ पे हम लोग बात करें तो जो प्रीवियस स्विंग था उसका भी काफ़ी ब्यूटीफुली ब्रेकआउट दिया है। प्लस दो कैंडल्स हमें जो यहाँ पे बनती हुई दिख रही है, जो लास्ट टू डेज की हमें कैंडल थर्सडे और फ्राइडे को बनती हुई दिख रही है, उसको भी अगर आप थोड़ा सा स्टडी करो तो आपको देखने को मिलेगा कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल्स हैं। हायर लेवल पे ज़्यादा लंबी विक हमें बनती हुई नहीं दिख रही है, जो कि एक क्लियर साइन है कि बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर इसमें नहीं है और सेलर्स इसमें अभी स्ट्रॉन्ग नहीं है, बायर्स इसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो ऐसे में अगर आने वाले दिनों में भी हमें ये स्टेबल देखने को मिलता है तो हम इसमें पोजीशन बनाने के लिए कंसिडर कर सकते हैं। अब जो शॉर्ट टर्म के ट्रेडर्स हैं जो हायर लेवल पे बाय करने के लिए देख रहे हैं बट फिर भी अपना रिस्क लिमिटेड रखना चाहते हैं, तो वो अपना स्टॉप लॉस इसके अंदर 1030 के आसपास रख सकते हैं। वहीं पे कुछ अगर पोजिशनल ट्रेडर टाइप के लोग हैं जो थोड़ा सा वेट करके अच्छे लेवल्स पे पोजीशन बनाना चाहते हैं और जिनको अपॉर्चुनिटी मिस होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो अगर आने वाले दिनों में महिंद्रा एंड महिंद्रा थोड़ा सा यहाँ पे रिट्रेस करता है, जिस तरीके से ब्रेकआउट इसने दिया है, इसका अगर एक और पुल बैक लेता है, हो सकता है थोड़ा और ऊपर जाकर के फिर पुल बैक हमें लेता हुआ दिखे, तो अगर कुछ ऐसा होता हुआ हमें देखने को मिलता है तो इसके अंदर हम इसमें लोअर लेवल्स पे पोजीशन ऐड करने के लिए देख सकते हैं और नीचे का स्टॉप लॉस हमारा 970 के आसपास इसमें रख सकते हैं। इसी के साथ जो थर्ड और सेकंड और थर्ड स्टॉक मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो बेसिकली आते हैं एक ही सेक्टर से, और जो सेक्टर है बेसिकली डिफेंस का सेक्टर। तो रिसेंटली अगर आपने देखा होगा पिछले एक दो महीनों में, पिछले तीन चार महीनों में डिफेंस सेक्टर हमें काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है। अगर आपको याद होगा एच ए एल और बी डी एल जैसे स्टॉक्स भी हैं जिनमें हमने काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटीज़ ली थी, ऑलमोस्ट थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक प्रॉफिट्स भी उनमें बुक किए थे। तो वापस से अभी अगर हम देखें तो जिस तरह से मार्केट हमें वीक होता हुआ दिख रहा है, स्टॉक्स हमें वीक होते हुए दिख रहे हैं, बट डिफेंस सेक्टर के मेजर जो स्टॉक्स हैं या जो अच्छे ट्रेंड में स्टॉक्स हैं उनके अंदर हमें वीकनेस अभी तक ज़्यादा आती हुई नहीं दिख रही है। काफ़ी अच्छे से वो अपनी पोजीशन होल्ड करके बैठे हैं। ऐसे में अगर आने वाले दिनों में nifty या ब्रॉडर मार्केट हमें ऊपर जाता हुआ दिखता है तो इनके अंदर फिर हमें एक अच्छी रैली आती हुई दिख सकती है। तो जो दो स्टॉक्स डिफेंस के इस टाइम पे मैं अपनी रेडार में पर्सनली रख रहा हूँ, तो उसमें सबसे पहला है Hindustan aeronautics H A L. H A L का अगर हम इस टाइम पे चार्ट पैटर्न देख लेते हैं जल्दी से एक बार। एच एल का अगर हम इस टाइम पे चार्ट पैटर्न देखते हैं तो क्लियरली आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी बड़ा एक रेंज का कंसोलिडेशन एच एल ने दिया था अराउंड 1200 से 1400 से 1500 के जोन में, और काफ़ी बड़े रेंज कंसोलिडेशन के बाद एक काफ़ी बढ़िया ब्रेकआउट भी यहाँ पे दिया था। लास्ट टाइम एच एल के अंदर हमने जो पोजीशन बनाई थी वो बनाई थी 1400 के लेवल्स पे, और लगभग इस वाले जोन पे हमने 1700 के आसपास प्रॉफिट इसमें बुक किया था। इसी के साथ अभी अगर हम एच एल का चार्ट पैटर्न देखते हैं तो एक चीज़ आप देख सकते हो, लास्ट टाइम भी 50 EMA के आसपास से काफ़ी बढ़िया बाउंस बैक एच एल ने लिया था, विद वॉल्यूम्स बाउंस बैक लिया था।
एंड यहाँ पर भी हमें वापस से H L fifty M A के आसपास स्टेबलाइज होता हुआ दिख रहा है। वॉल्यूम्स भी हमें क्लियरली काफ़ी अच्छे से पिकआउट होती हुई दिख रही है। इस वीक हमें काफ़ी बढ़िया वॉल्यूम आती हुई दिख रही है एंड उससे पहले भी अगर आप देखो तो काफ़ी बढ़िया वॉल्यूम्स ऑलमोस्ट दो महीने, तीन महीने से हमें सस्टेन करती हुई दिख रही है। ऐसे में अप्रॉक्सीमेटली अगर इस वाले लेवल का एच हमें ब्रेकआउट देता है 1825, 1830 के लेवल्स के ऊपर एच हमें जाता हुआ दिखता है तो हम इसमें एक रिस्की पोजीशन या एक ब्रेकआउट ट्रेड के हिसाब से ट्रेड लेने के लिए देख सकते हैं। स्टॉप लॉस डिपेंड करेगा कि आप कितने रिस्की ट्रेडर हो, किस तरह के रिस्क रिवॉर्ड आप प्रेफर करते हो। अगर आप थोड़े पोजिशनल टाइप ट्रेडर हो जो थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेते हो तो आप 1690 के आसपास स्टॉप लॉस रख सकते हो। वहीं पे अगर आप छोटा स्टॉप लॉस रखना पसंद करते हो तो 1740, 1750 के आसपास आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। ऑल्दो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस रहेगा 1940, 1950 के आसपास, बट अगर वो रेजिस्टेंस हमें क्लियरली क्रॉस होता हुआ दिखता है तो ऐसे में एच अगर हम यहाँ से यहाँ तक की रेंज इसकी कैलकुलेट करते हैं उतना ही अप्रॉक्सीमेट मूव हमें यहाँ से यहाँ ऑलमोस्ट 2150 से 2200 के जोन में मूव देता हुआ दिख सकता है। तो एच के अंदर काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी बन रही है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इसने बहुत ज़्यादा परफॉर्म नहीं किया था कोविड के बाद से। अगर आप यहाँ पे देखो तो अगस्त 2020 में जो इसने हाई बनाया था वो हाई इसने रिसेंटली 2022 में ही तोड़ा है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा ओवर परफॉर्म नहीं किया था, बट अब फाइनली इसमें एक बड़ा ट्रेंड हमें बनता हुआ दिख रहा है। एंड डिफेंस का जो थीम चल रहा है उसको लेकर के जितने भी डिफेंस रिलेटेड stocks हैं सब में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हमें दिख रही है। इसी के साथ जो थर्ड स्टॉक है वो भी डिफेंस रिलेटेड स्टॉक है, Bharat electronics limited. Bharat electronics की अगर हम बात करें तो अगेन डिफेंस के थीम में आता है। डिफेंस के जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स हैं वो मैन्युफैक्चर करने का काम है इनका। एंड जिस तरह से मेक इन इंडिया और मेड इन इंडिया को पुश मिला है डिफेंस थीम में, तो ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस उसमें ऐसी कंपनीज को मिलेगा। अगर बीईएल की हम बात करते हैं तो सिमिलर टू हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स इसमें भी आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा एक कंसोलिडेशन जोन था जिसका फाइनली हमें एक बड़ा ब्रेकआउट होता हुआ यहाँ पे देखने को मिला था। अगर आपको याद हो तो इस वाले जोन में भी हमने बीईएल को डिस्कस किया था एंड ऊपर की साइड से जब रिट्रेस कर रहा था तो हमने एग्जिट भी बीईएल में से कर लिया था। वहीं पे अगर हम रिसेंट इसका चार्ट पैटर्न देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक काइंड ऑफ हमें ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही है जिसका सपोर्ट ले रहा है बीईएल एंड ऊपर की साइड से भी आपको सिमिलर ट्रेंड लाइन इसमें डेवलप होती हुई दिख रही है। तो इस चार्ट पैटर्न की अगर हम बात करें तो इस चार्ट पैटर्न को एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बोला जाता है। सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का बेसिकली मतलब होता है कि जो आपको हाई होते हैं वो भी नीचे की साइड स्क्वीज होते रहते हैं और जो आपके लोज होते हैं वो ऊपर की साइड स्क्वीज होते रहते हैं। तो ऐसे में जो आपकी वॉलिटिलिटी होती है, जो आपके मूव्स होते हैं वो छोटे छोटे होते जाते हैं एंड फिर चांसेस होते हैं कि ऊपर या नीचे की साइड आपको एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। अब ब्रेकआउट ऊपर की साइड आएगा या नीचे की साइड आएगा इसकी कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी तो नहीं होती, बट ओवरऑल आपका जो ट्रेंड होता है।
ज़्यादातर मैक्सिमम टाइम चांस होते हैं कि जो आपका ओवरऑल ट्रेंड होता है उसके डायरेक्शन में ही आपको ब्रेकआउट देखने को मिलता है। एंड अगर सेक्टर आपका स्ट्रॉन्ग है तो ऊपर की साइड ब्रेकआउट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। तो वही चीज़ अभी हमें बीईएल में भी होती हुई दिख रही है। एंड ऐसे में अगर हमें ये यहाँ पे एक बढ़िया तरीके से स्क्वीज होता हुआ दिखता है, बढ़िया तरीके से यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ दिखता है, तो हम धीरे धीरे करके आने वाले कुछ हफ्तों में या एक दो महीने के अंदर थोड़ी थोड़ी पोजीशन इसमें बना सकते हैं। स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें तो अगर अगर अगेन अगर आप एक पोजिशनल ट्रेडर हो तो आप अपना स्टॉप लॉस 215 के आसपास रख सकते हो, थोड़ा ज़्यादा मार्जिन रख सकते हो ताकि छोटे स्टॉप लॉस पे आपको जल्दबाजी में निकलना ना पड़े और फिर वापस से आपको पैनिक ना करना हो। तो अगर आप थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस रखते हो तो 215 के आसपास रख सकते हो। अगर आप छोटा स्टॉप लॉस रखना चाहते हो तो 220, 23 के आसपास भी रख सकते हो। बट अगेन जो तीनों स्टॉक्स आज मैंने आपके साथ शेयर किए हैं ये डायरेक्ट बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है, ये तीन स्टॉक्स हैं जो मेरे रेडार पर हैं। और ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट को अभी अगर हम देखें तो nifty ने अपने रेजिस्टेंस को यानी 750, 850 के जोन को क्रॉस नहीं किया है। अगर nifty हमें उसको क्रॉस करके ऊपर बैठता हुआ दिखता है तभी हम कोई शॉर्ट टर्म पोजीशंस बनाने के लिए देखेंगे, अदरवाइज हम लोग जल्दबाजी नहीं करेंगे। अपने रिस्क रिवॉर्ड को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है एंड जो रिस्क आप मार्केट में ले रहे हो लिमिटेड रिस्क लो, लिमिटेड पोजीशंस बनाओ ताकि आप उनको मैनेज कर पाओ। एंड अगर मार्केट फिर से गिरना स्टार्ट होता है तो आपके लॉसेस भी लिमिटेड हों। तो जल्दी से मुझे चैट में बताओ आज की वीडियो आपको कैसी लगी। अगर बढ़िया लगी हो तो जल्दी से लाइक का बटन दबाओ। हमारा एक इनिशिएटिव है Big Bulls Club, तो वो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट के अंदर पहले कमेंट में मिल जाएगी। तो Big Bulls Club आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसके अंदर ये स्टॉक्स या कोई और स्टॉक्स में जब हम खुद एंट्री बनाएंगे या खुद एंट्री बनाने के लिए देखेंगे तो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। एंड डेली 2:30 PM पे डिस्कशन होता है जिसका पार्ट आप वहाँ पे बन सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड डेली हमारे लाइव सेशंस होते हैं उनके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।